नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए अपने इस वीडियो में लेकर आए हैं भौतिक विज्ञान की प्रैक्टिकल परीक्षा या वाइवा में पूछे जाने वाले 25 वो महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। दोस्तों, यह प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं और आपके वाइवा और प्रैक्टिकल परीक्षा होने वाली उनमें पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण 25 प्रश्न लेकर आए हैं। दोस्तों, बोर्ड में प्रैक्टिकल परीक्षा में आपको 30 नंबर मिलते हैं। उस 30 नंबर में जो 15 नंबर होते हैं दोस्तों वो आपके वाइवा से मिलते हैं और पाँच, पाँच नंबर आपके फाइल से और 5 नंबर आपके चार्ट से मिलते हैं और बाकी नंबर्स जो हैं जो आपके क्वेश्चन पूछने के आधार पर मिलते हैं। दोस्तों, कक्षा 12 में पूछे जाने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रैक्टिकल प्रश्न लेकर आए दोस्तों। ये प्रैक्टिकल प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इससे आपको 10 से 15 प्रश्न आपके बोर्ड प्रैक्टिकल में ज़रूर मिलने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। वाइवा में पहला पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा गया दोस्तों, बहुत ज़्यादा बार पूछे जाने वाले प्रश्न ही लेकर आए। तो भौतिक विज्ञान प्रैक्टिकल क्वेश्चन है दोस्तों 2021 में सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो ये क्वेश्चनों को आपने यदि पढ़ लिया तो आपके प्रैक्टिकल के लिए बहुत ही आसान होने वाला है। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आयन मंडल की सबसे निचली व ऊपरी परत कौन सी है? आपसे क्वेश्चन करेंगे, एग्जामिनर साहब आएंगे तो क्वेश्चन करेंगे, आयन मंडल की सबसे निचली या ऊपरी परत कौन सी है? या आपसे पूछ दिया निचली परत कौन सी है आयन मंडल की या ऊपरी परत कौन सी है। तो निचली परत कौन सी है दोस्तों? निचली परत का क्या नाम है? डी परत निचली परत है और एफ टू जो परत है वो ऊपरी परत है। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, क्षोभ मंडल की पृथ्वी तल से ऊंचाई लगभग कितने किलोमीटर है? तो क्षोभ मंडल से पृथ्वी तल से, क्षोभ मंडल की पृथ्वी तल से ऊंचाई लगभग कितने किलोमीटर है? तो शून्य से लगभग 10 किलोमीटर है। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी है दोस्तों? शून्य से लेकर 10 किलोमीटर तक। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, वायुमंडल में वैद्युत चुंबकीय तरंग संचरण की कितनी विधियां हैं? वायुमंडल में वैद्युत चुंबकीय तरंग संचरण की कितनी विधियां हैं? तो आपसे पूछेगा कितनी विधियां हैं, या आपसे पूछ सकता है सभी विधियों के नाम बताइए। तो विधियां कितनी प्रकार की हैं? तीन प्रकार की हैं। और पहली विधि कौन सी है दोस्तों? भूतरंग। दूसरी कौन सी है दोस्तों? व्योम तरंग। तीसरी कौन सी है दोस्तों? आकाश तरंग। क्वेश्चन नंबर चार है, एलईडी का पूरा नाम क्या होता है? एलईडी का पूरा नाम क्या है, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एलईडी बोल देते हैं, उसका फुल फॉर्म क्या होती है?
तो क्या होता है? लाइट इमिटिंग डायोड। क्या होता है? Light emitting diode. Most important question है आपके वाइवा में पूछे जाने वाले, तो इन प्रश्नों को एक बार जरूर पढ़ के जाइएगा यदि आपके प्रैक्टिकल एग्जाम हो रहे हो तो। परम शून्य ताप पर शुद्ध जर्मेनियम क्रिस्टल व्यवहार करता है। पूछ सकते हैं आपसे परम शून्य ताप पर जर्मेनियम क्रिस्टल कैसा व्यवहार करता है? तो ये कैसा व्यवहार करता है? पूर्ण अचालक की भांति व्यवहार करता है। कैसा व्यवहार करता है? ये पूर्ण अचालक की भांति व्यवहार करता है। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की। किसने की दोस्तों पॉजिट्रॉन की खोज? पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की। क्वेश्चन नंबर छठवां, आइंस्टीन का द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण क्या होता है? आपसे पूछेंगे आप आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण को बताइए। आइंस्टाइन की द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण को बताइए तो क्या होता है? ई बराबर एम सी स्क्वायर, जहाँ एम द्रव्यमान, सी प्रकाश की चाल है। आपसे पूछेगा प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो प्रकाश की चाल होती है दस गुणे तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। और आपसे ये भी पूछ सकता है प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? तो पृथ्वी को प्रक-, प्रकाश को वायुमंडल से पृथ्वी तक आने में लगभग आठ सेकंड का समय लगता है। ट्रांसफार्मर में होने वाली हानियाँ कितने प्रकार की होती हैं? आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है वाइवा में, ट्रांसफार्मर में होने वाली हानियाँ कितने प्रकार की होती हैं? तो ट्रांसफार्मर में होने वाली हानियाँ मुख्यतः चार प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती है ट्रांसफार्मर में हानियाँ? तो आपसे यह पूछ सकता है ट्रांसफार्मर में हानि होती है या नहीं होती है? तो ट्रांसफार्मर में हानियाँ होती हैं तो कितनी हानियाँ होती हैं? चार हानियाँ होती हैं। यदि आपसे पूछे आदर्श ट्रांसफार्मर में क्या होता है, तो आदर्श ट्रांसफार्मर में उसकी दक्षता कितनी होती है? दक्षता हंड्रेड परसेंट होती है। आदर्श ट्रांसफार्मर की दक्षता हंड्रेड परसेंट होती है। ट्रांसफार्मर में होने वाली हानियाँ कितने प्रकार की? चार प्रकार की। पहली हानि क्या है? ताम्र हानि। पहली क्या है दोस्तों? ताम्र हानि। दूसरी क्या है? फ्लक्स हानि। तीसरी क्या है? शैथिल्य हानि। चौथी क्या है? भंवर धाराओं में हानि। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन्हें आपको पढ़ के जाना है एक बार अवश्य। क्वेश्चन नंबर आठ है, ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है? पूछेंगे आपसे ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है, उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, क्यों किया जाता है? ट्रांसफार्मर के द्वारा प्रत्यावर्ती वोल्टेज को बढ़ाया या घटाया जाता है। क्या किया जाता है ट्रांसफार्मर से? प्रत्यावर्ती वोल्टेज को घटाया या बढ़ाया जाता है। ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? ट्रांसफार्मर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यही लगभग ज़्यादातर पूछा जाता है। ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है?
क्वेश्चन पूछा जाएगा एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है? तो शक्ति गुणांक क्या होता है? कॉस फाई, फाई बराबर होता है आर अपॉन जेड। जेड जहाँ परिपथ की प्रतिबाधा है और आर प्रतिरोध है। जेड क्या है? परिपथ की प्रतिबाधा है और आर प्रतिरोध है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रतिबाधा के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? आपसे पूछ सकते हैं एग्जामिनर, प्रतिबाधा के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? तो प्रतिबाधा के व्युत्क्रम को प्रवेशता कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रवेशता कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन्हें एक बार जरूर पढ़ के जाना है आपको यदि आपके प्रैक्टिकल एग्जाम पास में आ रहे हैं तो। अनुनाद की स्थिति में एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है? अनुनाद की स्थिति में एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है? एक होता है। आपसे पूछ सकता है एलसीआर परिपथ होता क्या है? ऐसा परिपथ जिसमें धारिता और प्रतिरोध दोनों लगे होते हैं तो वो परिपथ एलसीआर परिपथ कहलाते हैं। शुद्ध प्रेरकी परिपथ में शक्ति गुणांक का मान कितना होता है? शुद्ध प्रेरकी परिपथ में शक्ति गुणांक का मान कितना होता है? शक्ति गुणांक का मान होता है शून्य। अपचायी ट्रांसफार्मर किसका मान बढ़ाते हैं? क्वेश्चन पूछेंगे आपसे, अपचायी ट्रांसफार्मर किसका मान बढ़ाते हैं? तो अपचायी ट्रांसफार्मर धारा का मान बढ़ाते हैं। किसका मान बढ़ाते हैं? धारा का मान बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है, एक ट्रांसफार्मर में कितने प्रकार की धाराएँ हो सकती हैं? एक ट्रांसफार्मर में कितने प्रकार की धाराएँ हो सकती हैं या कितने प्रकार की धारा उत्पन्न हो सकती हैं एक ट्रांसफार्मर से? तो एक ट्रांसफार्मर से तीन प्रकार की धाराएँ उत्पन्न हो सकती हैं। पहली धारा क्या है? भंवर धारा। दूसरी प्रकार की धारा कौन सी उत्पन्न हो सकती है? प्रत्यावर्ती धारा। तीसरी धारा है प्रेरित धारा। तो कितनी प्रकार की धारा उत्पन्न हो सकती है? तीन प्रकार की, भंवर धारा, प्रत्यावर्ती धारा और प्रेरित धारा। आदर्श ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं? इस यह किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? आदर्श ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं? ये किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और पॉपुलर क्वेश्चन है और ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। आदर्श ट्रांसफार्मर की दक्षता सौ प्रतिशत होती है। ये अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ट्रांसफार्मर में लौह क्रोड की क्या उपयोगिता है? ट्रांसफार्मर में लौह क्रोड की क्या उपयोगिता है? ट्रांसफार्मर में लौह क्रोड की क्या आवश्यकता है? तो लौह क्रोड जो लोहे की क्रोड बनी जाती है उनकी क्या आवश्यकता होती है? ट्रांसफार्मर का कार्य क्रोड के बराबर चुंबकित तथा विचुंबकित होने के कारण ही संपन्न होता है। ट्रांसफार्मर का कार्य क्रोड के बार बार चुंबकित तथा अचुंबकित होने के कारण ही संपन्न होता है। चुंबकित होती है और फिर अचुंबकित भी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर अठारह बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में औसत शक्ति क्षय का व्यंजन क्या होता है?
किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में औसत शक्ति क्षय का व्यंजन क्या होता है? तो आपसे पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, P बराबर होता है V R M S I R M S cos phi. क्या होता है दोस्तों? वी पी बराबर V R M S I R M S cos phi. भ्रमर धाराओं के क्या उपयोग होते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भ्रमर धाराओं के क्या उपयोग होते हैं? क्वेश्चन नंबर इसका आंसर है पहला, दो उपयोग होते हैं इसके, दोलन शुद्ध धारा मापी में और प्रेरण भट्टी में। किसमें होता है दोस्तों? दोलन शुद्ध धारा मापी में और प्रेरण भट्टी में। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे हमारे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अन्योन्य प्रेरण तथा स्वप्रेरण पर आधारित एक एक उदाहरण दीजिए। आपसे पूछेंगे अन्योन्य प्रेरण का एक उदाहरण बताओ, आप अन्योन्य प्रेरण का एक उदाहरण बताओ या स्वप्रेरण का एक उदाहरण बताओ। तो अन्योन्य प्रेरण का उदाहरण क्या होता है दोस्तों? ट्रांसफार्मर होता है। और स्वप्रेरण का उदाहरण क्या होता है दोस्तों? चोक कुंडली होती है। आप या आपसे उल्टा पूछ सकता है, ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ट्रांसफार्मर अन्योन्य उत्प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। चोक कुंडली किसके सिद्धांत पर कार्य करती है? चोक कुंडली स्वप्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करती है। या ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करने वाला एक उपकरण बताइए, तो क्या है ट्रांसफार्मर। स्वप्रेरण के आधार पर कार्य करने वाला एक उपकरण क्या है? चोक कुंडली। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, प्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है? प्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रेरकत्व का मात्रक ओम सेकेंड होता है। यदि आपने ये क्वेश्चन पढ़ लिए तो आपको वाइवा में अच्छे अंक लाने से कोई नहीं रोक सकता। आपके एग्जामिनर जो आएंगे इसी से आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको इन प्रश्नों को एक बार जरूर पढ़ लेना है। फैराडे का नियम किस राशि के संरक्षण पर आधारित है? फैराडे का नियम है जो किस राशि के संरक्षण पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। आपसे पूछेगा फैराडे का नियम किससे आधारित है या फैराडे का नियम किस संरक्षण के आधारित है? किसके संरक्षण के आधारित है? ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर तेईस ट्वेंटी थ्री है, लेंज का नियम किसके संरक्षण पर नियम अनुरूप? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम में दूसरी उंगली क्या प्रदर्शित करती है? आपसे पूछेंगे कि फ्लेमिंग का नियम पढ़ा है दाएं हाथ का नियम, तो उसमें दाएं हाथ के नियम में दूसरी उंगली क्या प्रदर्शित करती है? तो दाएं हाथ में, दाएं हाथ के नियम में दूसरी उंगली चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा की ओर संकेत करती है। क्या करती है? दूसरी उंगली चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा की ओर संकेत करती है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्वेंटी फोर और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का निकटतम बिंदु क्या होता है? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का निकटतम बिंदु क्या होता है? निकटतम बिंदु होता है 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी।
क्या होता है दोस्तों? 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। और इसके बाद जो आपके वाइवा में बचे क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, या आपने वो ड्राइंग सीट बनाई है उसमें जो फिगर बना है उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आप बनाओ उससे संबंधित सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको उससे पढ़ के जाने होते हैं, और जो आपको फाइल बनानी होती है उसके भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको पढ़ने होते हैं। यदि आपने वाइवा में जो फिगर बनाया उसके क्वेश्चन नहीं पढ़े तब भी आपके लिए बहुत ही नुकसानदायक हो जाता है दोस्तों। यदि आप जो फिगर बना रहे हो यदि उससे आपके रिलेटेड क्वेश्चंस जो नहीं आ रहे तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपको उनके सारे क्वेश्चन आपको उपलब्ध करवा देंगे। धन्यवाद स्टूडेंट।